बहुत ज़रूरी है हमारे देश के लिए कि हमारे देश की जो आधी आबादी है वो वुमेन की है। तो जो वुमेन हैं उनके लिए, महिलाओं के लिए हमें कुछ काम करना चाहिए, उनको ज़्यादा सशक्त बनाना चाहिए। जैसे बर्ड्स के देखा जाए, कोई भी एक बर्ड आप देखते हो तो उसके दो पंख होते हैं, तो ऐसे ही समाज के दो पंख होते हैं, एक होती है महिला और एक होता है पुरुष। अगर हम सिर्फ पुरुषों की ही डेवलपमेंट पे, उनके करियर पे, उन्हीं के विकास पे ध्यान देते रह जाएंगे और महिलाओं के ऊपर कोई ध्यान ही नहीं देगा, तो जो दूसरा पंख है बर्ड का वो बिल्कुल भी डेवलप नहीं हो पाएगा और एक पंछी जो है वो उड़ ही नहीं सकता, उड़ान नहीं भर सकता, दोनों पंख उसको चाहिए। ऐसे ही एक जो समाज है उसमें महिलाओं की भी ज़रूरत है, पुरुष की भी ज़रूरत है, दोनों मिलकर समाज का विकास करते हैं, समाज का उत्थान करते हैं। तो समाज के उत्थान के लिए महिलाओं पर ध्यान देना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि महिलाएं ही धुरी होती हैं परिवार की, समाज की। अगर एक परिवार में देखा जाए, एक बेटा, एक पति, एक पिता, एक ससुर, सभी लोग जुड़े होते हैं वहाँ की महिला के साथ। महिला ही सबका इमोशनली ध्यान रखती है, उनकी फ़िज़िकल हेल्थ का ध्यान रखती है, घर को कैसे मैनेज किया जाए, साथ ही सगे संबंधियों के साथ कैसे रिलेशन मेंटेन करने हैं, समाज के साथ कैसे करने हैं, अपने बच्चों को जो एजुकेशन वो देती है उसी एजुकेशन का फल होता है कि एक बच्चा आईएएस बनता है, एक बच्चा डॉक्टर बनता है, एक बच्चा आर्टिस्ट बनता है, या एक बच्चा जो भी वो उड़ान भरना चाहे वो भर पाता है जब माँ के संस्कार दिए जाते हैं और माँ के संस्कार जो अच्छे संस्कार हैं उसी के बदौलत एक व्यक्ति महान बन सकता है। तो अगर हम ये जो वर्ग है महिलाओं का, इस पे ध्यान ही ना दें और इस पे बिल्कुल वर्क ना किया जाए तो समाज एक आधा अधूरा समाज रह जाता है। तो ज़रूरी है महिलाओं पर काम करना। एक लगन, ऊंचाई और तपस्या, जो भी चीज़ें हम प्राप्त करना चाहते हैं हमारी लगन से, वो ये समझ लीजिए वो हमारे अंदर की एक विल पावर होती है, हमारी आत्मा की शक्ति होती है जो हमें पहुंचाती है। तो महिलाओं को अपने अंदर की शक्ति को पहचानने की ज़रूरत है। अगर महिलाएं ये सोच लेंगी कि हम तो कोमल हैं, हम कमज़ोर हैं, हमारे पास घर में फाइनेंशियल हेल्प नहीं मिल रही, इमोशनल हेल्प नहीं मिल रही, तो वो बिल्कुल पीछे रह जाएंगी, पिछड़ जाएंगी। सबसे पहले तो कॉन्फिडेंस आए आपके अंदर कि आप कर सकती हैं। सबसे पहली चीज़ है कॉन्फिडेंस, अपने ऊपर विश्वास। दूसरी बात आती है कि अपने काम को पूरे पैशन और लगन के साथ करने की कोशिश कीजिए। जितना हम पैशनेट होते हैं, अपने काम के प्रति जुझारू होते हैं, एनर्जी के साथ भर के काम करते हैं, हमारा काम बिल्कुल अच्छे तरीके से होने लगता है। साथ ही साथ वुमेन को ये ज़रूरी है कि काम में तो आगे बढ़ना है, लेकिन साथ ही साथ में अपनी फिज़िकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ और इमोशनल हेल्थ पे भी ध्यान देना है। अगर आप अपनी हेल्थ पे भी ध्यान नहीं देंगे तो भी आप पिछड़ जाएंगे। साथ ही साथ समाज में आपका व्यवहार, उस पर भी ध्यान दीजिए। आपके कॉन्टैक्ट्स कैसे बनते हैं, आपका पब्लिक रिलेशन कैसा है, इस पे भी हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही साथ न्यू टेक्नोलॉजी, न्यू टेक्नोलॉजी को ज़रूर सीखिए और उसके साथ साथ अपने आप को कभी भी ये मत समझिए कि मेरी एज इतनी हो गई है। अगर हम एज की बात करें, कोई सोचे कि मेरी फोर्टी हो गई है, फिफ्टी हो गई, अब मैं क्या करूं ज़िंदगी में, तो वहाँ पर व्यक्ति पहले ही अपने आप को हारा हुआ महसूस करता है। एज इज़ नो बार। तो आपने जिस भी आप उम्र में हैं, अपने आप को हमेशा स्वस्थ, हम, हमेशा अपने आप को यंग समझना है। सब कुछ हमारे माइंड के अंदर होता है, हमारी जो सोच है वैसा ही हमारा जीवन हो जाता है। तो आपको अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना है, एकदम स्ट्रॉन्ग, अपने ऊपर विश्वास रखते हुए चलिए तो ज़रूर ईश्वर आपको ऊंचाई पर पहुंचाएगा। और यह लॉ ऑफ कर्मा भी है कि हम जो कर्म करते हैं उसका फिर फल भी हमें प्राप्त होता है। लेकिन जो व्यक्ति असफलता से डर जाता है वो तो पीछे ही रह जाता है। तो आपने प्रेरणा लेनी है उन वुमेन से, वुमेन अचीवर्स से जो अपनी ज़िंदगी में आगे पहुंची हैं, उनसे प्रेरणा लेते हुए आगे बढ़िए, क्योंकि परिस्थितियां सबके लिए ही मुश्किल रही हैं। ऐसा नहीं है कि किसी को प्लेट में सब कुछ मिल गया, परिस्थितियां मुश्किल रहीं, लेकिन जो औरतें, जो लड़कियां हैं, कन्याएं हैं, जो अपने ऊपर विश्वास रखती हैं, सर्कमस्टेंसेस से इतनी इन्फ्लुएंस नहीं होती और अपने लक्ष्य की तरफ चलती हैं, वो ज़रूर सफलता प्राप्त कर लेती हैं। आजकल तो बड़े से बड़े जजेस में देखा जाए वहाँ भी वुमेन हैं। अगर देखा जाए जी जो वकील होती हैं, काउंसलर्स हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, पुलिस अधिकारी देखी जाए, बैंक में देखा जाए, वहाँ सब की सब वुमेन ही आके आ रही हैं। और ऐसा नहीं है कि कोई काम ऐसा हो जो सिर्फ पुरुष कर सकते हैं, महिलाएं सब कुछ कर सकती हैं। और ये सिर्फ हमारे देश में ही नहीं, पूरे विश्व में प्रसिद्ध है कि महिलाएं जब कोई चीज़ ठान लेती हैं तो वो ज़रूर प्राप्त कर लेती हैं, क्योंकि भगवान ने हमें एक एडिशनल चीज़ दी है, वो है हमारे इमोशंस, वो है हमारा प्यारा सा दिल, हमारी संवेदनाएं। हम सेंसिटिव हैं, दूसरों की बात को भी समझते हैं। तो इसलिए हमें अपनी स्ट्रेंथ को पहचानना है, अपने आप को बिल्कुल दीनहीन नहीं महसूस करना। और कोशिश कीजिए जो आपके साथ की भी महिलाएं हैं उन्हें भी प्रेरित कीजिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ हम अपने बारे में ही सोचें और स्वार्थी हो जाएं, हम जगत का भी सोचें। आसपास की जो लेडीज़ हैं उनको भी एनकरेज करने की कोशिश कीजिए कि वो भी एनकरेज हों, वो भी आगे बढ़ें, उनके भी चेहरों पर मुस्कान आए। जो पीछे रह गई उनका हाथ थामिए, उन्हें आगे लेकर चलिए। और जो पहुंच चुकी हैं उनका कर्तव्य तो है ही कि वो समाज की ज़रूर सेवा करें।